Goenkans, आज की हिंदी की कक्षा में हम पढ़ेंगे नवीन हिंदी व्यावहारिक व्याकरण तथा रचना से कहानी लेखन। बच्चों, हम जानेंगे कहानी लेखन क्या होता है। कहानी लेखन की परिभाषा। जीवन की किसी एक घटना को रोचक वर्णन को कहानी कहते हैं। क्या कहते हैं? जीवन की किसी एक घटना के रोचक वर्णन को। बच्चों को कहानी सुनने का बहुत शौक होता है। दादी और नानी की कहानियाँ बहुत प्रसिद्ध हैं। इन कहानियों का उद्देश्य मुख्यतः मनोरंजन होता है, किंतु इनसे कुछ न कुछ शिक्षा भी मिलती है। हमारी दादी और नानी जो हमें कहानियाँ सुनाया करती हैं, उनको सुनने से हमें क्या आता है? मज़ा आता है। लेकिन उन कहानियों से हमें कुछ न कुछ सीख भी मिलती है। आकार की दृष्टि से ये कहानियाँ दोनों तरह की हैं। कुछ कहानियाँ लंबी हैं, जबकि अन्य कुछ कहानियाँ छोटी। आधुनिक कहानी मूलतः छोटी होती हैं। उसमें मानव जीवन के किसी एक पहलू का चित्र रहता है। कहानी लिखते समय निम्नलिखित बातों पर ध्यान दें। बच्चों, हमें कहानी लिखते समय कुछ बातों का खासकर ध्यान रखना चाहिए। नंबर एक, दी गई रूपरेखा अथवा संकेतों के आधार पर ही कहानी का विस्तार करें। कहानी में किसी प्रसंग को न अत्यंत संक्षिप्त लिखें, न अनावश्यक रूप से विस्तृत। यानी किसी भी बात को ना ज़्यादा हमें बढ़ाना है और ना ही ज़्यादा छोटी लिखनी है। कहानी का आरंभ आकर्षक होना चाहिए। नंबर चार, कहानी की भाषा सरल तथा स्वाभाविक होनी चाहिए, उसमें लंबे वाक्य ना हो। नंबर पाँच, कहानी को उपयुक्त एवं आकर्षक शीर्षक दें। नंबर छः, कहानी का अंत सहज ढंग से होना चाहिए। बच्चों, कहानी लिखते समय ख़ास तौर से जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए उसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है भाषा सरल हो और कहानी से कोई ना कोई उपदेश मिलता हो। उपदेश का मतलब होता है सीख। अंत में कहानी का एक अच्छा शीर्षक या नाम दे देना चाहिए। अब मैंने नीचे यहाँ कुछ संकेत दिए हैं, उन संकेतों के आधार पर कहानी किस तरह से लिखते हैं। दिए गए संकेतों के आधार पर कहानी लिखना। एक किसान के लड़के लड़ते किसान मरने के निकट सबको बुलाया, लकड़ियों को तोड़ने को दिया, किसी से ना टूटा, एक एक कर लकड़ियाँ तोड़ी। शिक्षा। इन संकेतों के आधार पर कहानी लिखनी है तो किस तरह लिखेंगे? उपयुक्त संकेतों को पढ़ने और थोड़ी कल्पना से काम लेने पर पूरी कहानी इस प्रकार बन जाएगी।
एक था किसान, उसके चार लड़के थे। उन पर उन लड़कों में मेल नहीं था। वे आपस में बराबर लड़ते झगड़ते रहते थे। एक दिन किसान बहुत बीमार पड़ा। जब वह मृत्यु के निकट पहुँच गया तब उसने अपने चारों लड़कों को बुलाया और मिलजुल कर रहने की शिक्षा दी। किंतु लड़कों पर उसकी बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। तब किसान ने लकड़ियों का गट्ठर मंगवाया और लड़कों को तोड़ने को कहा। किसी से वह गट्ठर ना टूटा। फिर लकड़ियाँ गट्ठर से अलग की गईं। किसान ने अपने सभी लड़कों को बारी बारी से बुलाया और लकड़ियों को अलग अलग तोड़ने को कहा। सबने आसानी से ऐसा किया और लकड़ियाँ एक एक कर टूटती गईं। जब लड़कों की आँखें खुली तभी उन्होंने समझा कि आपस में मिलजुल कर रहने में कितना बल है। आपने देखा बच्चों, इन संकेतों से हमने किस तरह कहानी बनाई। और इस कहानी का अगर आपको कोई शीर्षक दिया जाएगा तो आप क्या शीर्षक रखेंगे? शीर्षक रखेंगे किसान और उसके आलसी बेटे। लेकिन इस कहानी से बच्चों आपको क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से आपको ये शिक्षा मिलती है कि एकता में ही बल है और हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। बच्चों, आज हम मैंने आपको समझाया संकेत द्वारा कहानी आप किस तरह से लिख सकते हैं। कल की कक्षा में मैं आपको समझाऊंगी चित्र वर्णन द्वारा कहानी को किस तरह से लिखेंगे।